My channel. तो इस वीडियो में आज हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि अगर हमें दिया हुआ कि पी ऑफ ए जो, जो कि होता है power set of A equals to power set of B, तो हमें ये शो करना है कि ए और बी सेम ही होंगे। तो फर्स्टली हम ये देख लेते हैं कि Power Set का मतलब क्या होता है। तो अगर हमें कोई भी सेट, मान लो ए सेट दिया हुआ है जो कि है जिसके अंदर एलिमेंट्स हैं वन टू थ्री, ठीक है। तो हम पहले देखते हैं इसका Power Set क्या होगा। Power Set वो होगा कि इसके सभी सेट्स, वो सेट जो जिसमें इसके सभी सेट्स हों, तो मतलब पी ऑफ ए होगा set of all possible subsets of A. तो अगर हम इस सेट का सबसेट Power Set लिखना चाहें तो उसमें क्या होंगे, इस सेट के सभी सबसेट्स होंगे। तो इसके अंदर वन टू थ्री एलिमेंट्स हैं, तो इसके सबसेट क्या होगा, वन टू एक सबसेट है इसका, थ्री एक सबसेट है, और एक लास्ट थिंग होगा जो कि होगा फाइव, क्योंकि फाइव सभी सेट्स का सबसेट होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया कि फंडामेंटल कंसेप्ट क्या है कि Power Set क्या होता है किसी भी सेट का जिसमें उस सेट के सभी पॉसिबल सबसेट्स हों, ठीक है। तो अगर हमें हम मान लेते हैं कि x कोई भी एलिमेंट है जो कि है पी ऑफ ए के अंदर, तो इसका मतलब क्या हुआ, आ, अगर इधर से समझना चाहें हम तो इसमें ये होगा कि पी ऑफ ए के अंदर मान लो ये है, ठीक है, ये वाला जिसके अंदर वन एलिमेंट है, इसको x मान लिया, ठीक है। नहीं नहीं सॉरी, ऐसे ऐसे समझते हैं कि x है वो कोई एलिमेंट है a के अंदर, तो x का सेट मतलब एक सेट जिसमें x एक एलिमेंट होगा वो वो होगा p of a के अंदर। अब इसको समझते हैं ये क्या मतलब हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ये वन है, इसको मैंने x मान लिया, x belongs to a, तो यहाँ पे क्या हुआ कि x के as a set belongs to P of A। तो यही बात को मैंने इस टर्म्स में लिख दिया, ठीक है। तो अभी यहाँ से देख लेते हैं कि पी ऑफ ए है वो गिवन है पी ऑफ बी के इक्वल, तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि सेट x है वो बिलोंग्स टू करता है पी ऑफ बी के भी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि x है वो b में है। तो हमने क्या स्टार्ट किया, क्या अज्यूम किया था कि x a में है, और हम क्या पहुंच गए कि x b में भी है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो a है वो b का सबसेट है, ठीक है। अब अगर मैं अभी उल्टा अज्यूम करता हूँ, उल्टा कैसे कि मैं यहाँ पे ये मान के चलता हूँ कि x है वो b में है, ठीक है। तो Power Set के रूल के अकॉर्डिंग जो x का जो सेट होगा वो होगा b में, Power Set ऑफ B में। तो Power Set ऑफ B और power set of A given है कि वो दोनों इक्वल हैं, तो यहाँ पे सिंपली रिप्लेस कर देंगे। तो इसका मतलब set X belongs to power set of A। अगर set X power set of A में है तो इसका मतलब X किस में है, A में है। तो यहाँ पे हमने क्या अज्यूम किया था फर्स्टली कि x B में है, और हम कहाँ पे पहुँच गए कि x A में भी है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो B है वो A का सबसेट है। तो पहले हमने क्या प्रूव किया था कि जो A है वो B का सबसेट है, और अब क्या प्रूव कर दिया कि जो B है और वो A का सबसेट है। ये परफेक्ट फॉर्मूला बन गया। इसका मतलब ये होता है कि A और दो दोनों बराबर ही हैं। सिंपल है, काफ़ी सिंपल था ये क्वेश्चन। इसमें दो तीन जो कंसेप्ट यूज़ हुए हैं उनको एक बार मैं समराइज़ कर देता हूँ आपके लिए ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। फर्स्ट बात तो ये यूज़ किया था कि जो Power Set है उसका मतलब क्या होता है और उससे रिलेटेड एक कुछ बातें वो डिस्कस कर लेते हैं। देखो Power Set क्या होता है कि अगर हमें कोई भी सेट ए दिया हुआ है उसके जितने भी पॉसिबल सबसेट्स हैं, पॉसिबल सबसेट्स ऑफ ए, वो क्या होगा, Power Set होगा ए का, ठीक है। और इसके बाद एक और बात यूज़ की थी कि अगर कोई भी एलिमेंट x जो ए में है तो अगर x को हम एज ए सेट ले लेंगे तो वो किस में होगा, Power Set ऑफ ए में होगा, ठीक है। एक तो ये बात होगी। और दूसरी बात ये यूज़ की थी कि अगर हमें टू सेट्स गिवन है ए एंड बी, और अगर हमने ये शो कर दिया कि ए बी का सबसेट है और जो बी है वो ए का सबसेट है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ए और बी दोनों बराबर ही हैं, एक ही सेट्स हैं। ये दो तीन बातें हमने यूज़ की इस क्वेश्चन में। काफ़ी इजी क्वेश्चन था। अ, तो अगर आपको इस टाइप की छोटी छोटी मैथ की इससे रिलेटेड वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप मेरे चैनल मैथिफोर्निया बाय गगन को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और अगर आपने इसी तरीके से रिलेटेड और भी मैथ से रिलेटेड इस वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं। Thank you for watching this video.